नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ऑल इंडियन स्टेट CM'S। तो CM'S जो है इंडिया की जितनी भी स्टेट्स हैं उनके जो करंट चीफ मिनिस्टर्स हैं उनके ऊपर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो RRB NTPC का जो एग्जाम चल रहा है उसमें सारी शिफ्ट्स में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जा रहा है CM'S के ऊपर। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी आपके एग्जाम के लिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who is the current chief minister of Andhra Pradesh state. तो आंध्र प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की, वहां के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Y S Jagan Mohan Reddy. Y S Jagan Mohan Reddy जो हैं ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं आंध्र प्रदेश स्टेट के। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या होती है? तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल रहेगी अमरावती। अमरावती जो है ये कैपिटल होती है आंध्र प्रदेश स्टेट की। तो इस वीडियो में हम सारी स्टेट्स की कैपिटल भी डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ चीफ मिनिस्टर भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who is the current chief minister of Haryana state. अब हरियाणा स्टेट जो है उसके करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर जो है ये अभी प्रेजेंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं हरियाणा स्टेट के। हरियाणा की कैपिटल रहती है चंडीगढ़। चंडीगढ़ जो है ये हरियाणा के साथ साथ और भी स्टेट्स की कैपिटल रहती है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। Who is the current chief minister of Assam state. तो आसाम जो स्टेट है इंडिया की, वहां के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल जो हैं ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे असम स्टेट के। असम की कैपिटल होती है Dispur. Who is the current chief minister of Arunachal Pradesh state. अब अरुणाचल प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की, वहां के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेमा खंडू। पेमा खंडू जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे अरुणाचल प्रदेश स्टेट के, जहां की कैपिटल रहेगी ईटानगर। ईटानगर जो है ये कैपिटल रहेगी अरुणाचल प्रदेश स्टेट की। Who is the current chief minister of Bihar state. तो बिहार जो स्टेट है इंडिया की, वहां के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नीतीश कुमार। नीतीश कुमार जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर रहेंगे बिहार स्टेट के। नीतीश कुमार जो है ये भी पीछे काफी चर्चा में रहे थे सुशांत सिंह राजपूत केस की वजह से, तो ये आपको पता होगा ये चीफ मिनिस्टर हैं बिहार स्टेट के। बिहार की कैपिटल हो जाएगी Patna. Who is the current chief minister of Chhattisgarh state. अब छत्तीसगढ़ जो स्टेट है वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा भूपेश बघेल। भूपेश बघेल जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर रहेंगे छत्तीसगढ़ स्टेट के। छत्तीसगढ़ की कैपिटल हो जाएगी Raipur. Who is the current chief minister of Sikkim state. तो सिक्किम स्टेट जो है उसके चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पीएस गोले। पीएस गोले जो है ये चीफ मिनिस्टर रहेंगे सिक्किम स्टेट के, जहां की कैपिटल रहेगी Gangtok.
Who is the current chief minister of Goa state? तो गोवा जो कि इंडिया की सबसे छोटी स्टेट है, वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत जो है ये चीफ मिनिस्टर रहेंगे गोवा स्टेट के। गोवा की कैपिटल रहेगी पानाजी। अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया में करंट टाइम में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं। ये भी आपको याद रखनी है। पहले 9 यूनियन टेरिटरीज थी, लेकिन दमन एंड दीव और दादर नागर हवेली जो है, ये दोनों जो यूनियन टेरिटरीज हैं, इनको मिला के अब एक यूनियन टेरिटरी कर दिया गया है। तो अब प्रेजेंट टाइम में 28 स्टेट है और 8 यूनियन टेरिटरी हैं। Who is the current chief minister of Delhi state? तो दिल्ली जो है ये भी यूनियन टेरिटरी रहेगी इंडिया की। इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल जो है ये चीफ मिनिस्टर रहेंगे दिल्ली के। Who is the current chief minister of Gujarat state? अब गुजरात जो स्टेट है यहाँ के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विजय भाई रूपानी। विजय भाई रूपानी जो हैं ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं गुजरात स्टेट के। गुजरात की जो कैपिटल रहती है वो रहेगी Gandhinagar. Who is the current chief minister of Himachal Pradesh state? अब हिमाचल प्रदेश जो स्टेट है वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जयराम ठाकुर। जयराम ठाकुर जो है ये चीफ मिनिस्टर हैं हिमाचल प्रदेश स्टेट के। हिमाचल प्रदेश की जो कैपिटल है वो रहेगी शिमला, जिसको कि क्वीन ऑफ हिल स्टेशन के नाम से भी जाना जाता है। Who is the current chief minister of Jharkhand state? Jharkhand state के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो वो रहेंगे हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर रहेंगे झारखंड स्टेट के। झारखंड की कैपिटल हो जाएगी Ranchi. Who is the current chief minister of Madhya Pradesh state? Madhya Pradesh के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शिवराज सिंह चौहान। शिवराज सिंह चौहान जो है ये करंट चीफ मिनिस्टर हैं मध्य प्रदेश स्टेट के। मध्य प्रदेश की कैपिटल होती है Bhopal. Who is the current chief minister of Maharashtra state? तो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे जो है ये रहेंगे महाराष्ट्र के करंट चीफ मिनिस्टर और महाराष्ट्र की कैपिटल हो जाएगी मुंबई, जिसको कि फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। Who is the current chief minister of Manipur state? Manipur जो स्टेट है इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एन बीरेन सिंह। एन बीरेन सिंह जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे मणिपुर स्टेट के। और इस, और ये जो स्टेट है मणिपुर, इसकी कैपिटल क्या होती है? तो इसकी कैपिटल रहेगी Imphal. Who is the current chief minister of Kerala state? Kerala state के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पिनारी विजयन। पिनारी विजयन जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे केरला स्टेट के। केरला की कैपिटल रहती है तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम जो है ये कैपिटल रहेगी केरला स्टेट की। Who is the current chief minister of Karnataka state? अब कर्नाटका जो स्टेट है इंडिया की, यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा B S Yediyurappa. B S Yediyurappa जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं कर्नाटका स्टेट के और कर्नाटका की कैपिटल रहती है बेंगलुरु, जिसको कि IT capital of India के नाम से जाना जाता है।
Who is the current chief minister of Orissa state? अब उड़ीसा जो स्टेट है इंडिया की, यहाँ के यहाँ के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नवीन पटनायक। नवीन पटनायक जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं उड़ीसा स्टेट के। उड़ीसा की कैपिटल होती है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर जो है इसको टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। भुवनेश्वर के जो टेम्पल्स हैं ये काफी बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो जो इंपॉर्टेंट टेम्पल्स लोकेटेड है भुवनेश्वर में वो आपको जरूर याद रखने हैं। Who is the current chief minister of Tamil Nadu state? तो तमिलनाडु जो स्टेट है वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा के पलानीस्वामी। के पलानीस्वामी जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं तमिलनाडु स्टेट के। तमिलनाडु की कैपिटल होती है चेन्नई, जिसको कि हेल्थ कैपिटल ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। Who is the current chief minister of Meghalaya state? अब जो मेघालय स्टेट है यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कोंकल संगमा। कोंकल संगमा जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं मेघालय स्टेट के। मेघालय की कैपिटल होती है Shillong. Who is the current chief minister of Mizoram state? अब मिजोरम जो स्टेट है यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पीयू जोरमथंगा। पीयू जोरमथंगा जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे मिजोरम स्टेट के। मिजोरम की कैपिटल होती है Aizawl. Who is the current chief minister of Nagaland state? अब नागालैंड के करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेफ्यू रियो। नेफ्यू रियो जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे नागालैंड स्टेट के, जहां की कैपिटल रहेगी Kohima. Who is the current chief minister of Puducherry state? तो पुडुचेरी जो है, जो कि एक यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, यहाँ के करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वी नारायण स्वामी। वी वी नारायण स्वामी जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं पुडुचेरी के। Who is the current chief minister of Punjab state? तो पंजाब जो स्टेट है इंडिया की, वहां के करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमरिंदर सिंह। अमरिंदर सिंह जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे पंजाब स्टेट के। पंजाब की कैपिटल क्या है? पंजाब की कैपिटल रहती है चंडीगढ़। तो हरियाणा की भी कैपिटल है चंडीगढ़ और पंजाब की भी है। Who is the current chief minister of Rajasthan state? अब राजस्थान जो स्टेट है यहाँ के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अशोक गहलोत। अशोक गहलोत जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे राजस्थान स्टेट के। राजस्थान की कैपिटल क्या होती है? तो राजस्थान की कैपिटल रहेगी जयपुर। जयपुर जो है ये कैपिटल है राजस्थान स्टेट की। Who is the current chief minister of Telangana state? अब तेलंगाना जो स्टेट है यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा के चंद्रशेखर राव। के चंद्रशेखर राव जो हैं ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर रहेंगे तेलंगाना स्टेट के। तेलंगाना की कैपिटल रहेगी Hyderabad. Who is the current chief minister of Tripura state? अब जो त्रिपुरा स्टेट है वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिप्लब कुमार देव। बिप्लब कुमार देव जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं त्रिपुरा स्टेट के। त्रिपुरा की कैपिटल रहती है Agartala.
Who is the current chief minister of Uttar Pradesh state? तो उत्तर प्रदेश जो स्टेट है यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ जो है ये काफी फेमस लीडर हैं, तो ये चीफ मिनिस्टर रहेंगे उत्तर प्रदेश स्टेट के। उत्तर प्रदेश की कैपिटल आपको पता ही होगी, उत्तर प्रदेश की कैपिटल होती है Lucknow. Who is the current chief minister of Uttarakhand state? Uttarakhand के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा त्रिवेंद्र सिंह रावत। त्रिवेंद्र सिंह रावत जो हैं ये चीफ मिनिस्टर हैं उत्तराखंड स्टेट के। उत्तराखंड की कैपिटल रहती है Dehradun. Who is the current chief minister of West Bengal? West Bengal के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ममता बनर्जी। ममता बनर्जी जो हैं ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल स्टेट की। वेस्ट बंगाल की जो कैपिटल है वो रहती है कोलकाता। कोलकाता जो है यहाँ पे काफी सारे हेडक्वार्टर्स जो हैं वो भी लोकेटेड हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। विक्टोरिया पैलेस जो है ये भी है कोलकाता में। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों अगर आपको स्टैटिक टॉपिक की अलग अलग सेपरेट वीडियोस चाहिए हो तो हम आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक प्रोवाइड करा देंगे। आप उस प्लेलिस्ट में जाके आपको सारे जितने भी टॉपिक्स होते हैं उनकी सेपरेट वीडियोस मिल जाएंगी। धन्यवाद दोस्तों।